गुरुग्राम में बीजेपी के नवनिर्मित कार्याले के उद्खाटन के बाद, आज बीजेपी के प्रदेशा अध्यक्ष ओबी धन्खड कार्याले पहुँचें। कार्याले में कार्यकर्दाओं को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, जिससे वो पारटी के सभी कार्यों को और बहतर तरीके से करेंगे, साथ ही उनके व्यक्तित्व कभी विकास होगा। तो उसके लिए तो हम बहुत बार अलग केडर से मिलके रहते हैं, अलग काटेगरी के साथ बैठते रहते हैं, लेकिन ये जो आज के बैठने का दिन है, ये सभी कार्यकर्दाओं के लिए है। तो महिने में एक दिन ती करले है, कि नो अस्थानों पर मैं बैठने वाला हूँ, अभी पंच्छुला का करले तियार हो गया है। यहां का त्यार हो गया रोह तक का हो रहा है जब रोह तक त्यार हो जाएगा तो वहां भी अभी है एक पुराना का रहा है तो कम से कम महीने में एक बार जो है जो आसपास के जिनों के लोग सब आगे जो भी कारे करता है वो आकर मिल सकें अपनी बात कह सकें उनको एक आफसर म करता जो भी किसी को मिलकर अपनी बात कहना चाहते हैं तो अधिक से अधिक लोगों से डारेक्ट संपर्क हो सके अब स्थान बना है और स्थान की दृष्टी से उसकी उप्यों की ताग यूशनाते से बढ़े गी और कारेले वास्तों में कारिये का आले है काम का घर जिसको कहत हैं वो अपने से अर्थों में चली दारत होगा तो इस तारीक को हमारे पाररिटी के 200 बड़ी निताओं की गठेकिया היा है इसमें सांसद्द हैं धायक हैं मंतरीगण है इसमें पारिटी के जिला अधिक से हैं जिला प्रभारी हैं प्रदेश के पड़ा हैं हमारे मुर्चा प्रकुष्टों के अधिक्से से सब लोगों को बुलाया है और हम जो आठ साल पूरे होने वाले हैं मोजीजी की सरकार के 26 मही को उसके लिए पे बड़ा अभियान ले रहे हैं 21 लाख लोगों को हम प्रदेश में संपर्ख करेंगे ओपी धनखड ने कहा कि 30 अप्रेल को राजय के करीब 200 प्रमुक नेताओं की गुरुग्राम में बैठक बुलाई गई है बैठक में सभी सांसत, मंतरी, विधायक, प्रदेश, पदाधिकारी और जिला अध्यक्षों समेथ करीब 200 प्रमुक नेता शामिल होंगी धनखड ने कहा कि 5 माई से 25 माई तक पार्टी सूची बद्ध तरीके से 2 लाख लोगों से संपर्क करेगी वही 26 माई को 19 लाख लोगों से सीधा समवाद करने का लक्षा निर्धारित किया है धनखड ने कहा कि अपने इस अप्ध्यान के दोरान वो केंद्र और हरियाना सरकार की यूजनाओं के बारे में लोगों को जागरूप करेंगे गुरू ग्राम से मोहित कुमार पंजाब के जरी ठीगी हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद